अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवनी आपन कर पाएंगे दोस्तो आज हमां आपको वास्तो साथ से जुड़ी कुछ एहम बाते बताने जा रहे हैं जो आपके लिए बहुत लापकारी साबित होंगी क्योंकि वास्तो साथ में हमारे जीवन से जुड़ी कई चीजों को बताया गया है लेकिन दोस्तों इससे पहले हम आगे बढ़ें हम आपसे कहना चाहेंगे यदि आप पहली बार हमारे चैनल चमकते किसमत पर आएं चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में जानकारी सेर करें जिससे की सबी लोग इस महत पून जानकारी का फून लाव भासकें दोस्तों अब हम अपने विशेपे पुना वापिस आते हैं यदि आप वास्तु सास्तर में बताए गए नियमों का पालन करते हैं जीवन में आपको किसी भी प्रकार की कोई परिसानी या कमी नहीं होगी आज हम आपको इस वीडियो के दुआरा ऐसे चार फूलों के बारे बताने जा रहे हैं जिनसे घर में सुक सरमद्दी रहती है मालक्षमी घर में आके विराजमान होती है और घर में धन दौलती कभी कोई कमी नहीं होती सबसे पहले बात करते हैं परमपिता परमश्वर भगवान विष्णू की भगवान विष्णू को गेंदे का फूल बहुत प्रिये है मा को ये फूल बहुत प्रिये भी हैं खास करके गुलाब अगर लाल गुलाब हूँ आप गुलाबी भी लगा सकते हैं धन प्राप्ति के लिए मा लक्षमी की पूजा करते हुए नमित रूप से मा लक्षमी को गुलाब का फूल अर्पित करें यदि आप पर भारी कर्ज है तो आप कर्ज से छुटकारा पाने के लिए मा दुरगा को पान के पत्ते पर गुलाब की पंख्णियां रखकर अर्पित करें इससे आपको कर्ज से मुक्ती मिल जाएगी यदि रुपियों पैसु की तंगी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो टेसु के फूल को नारियल के साथ बांद कर तिजोरी में रखें गुड हैल का फूल घर के मुक्खे द्वार पे गुड हैल के फूल का होना बेहत सुब माना जाता है सूरे देव को जल अर्पित करते समय इसमें गुड हैल का फूल जरूर डाले और रोजगार से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या को समाप्त करने के लिए सनिवार के दिन मा काली को गुड हैल का फूल अर्पित करें दोस्तो अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें दोस्तो अब हम आपसे मिलते हैं अंगली वीडियो में जब तक के लिए जयमातादी धन्यवाद